इस अफ्सोसनाक दिन अधारत की कारवाई करनी पड़ रही है इसका हमें बहुत दुख है सरकारी वकील साब को स्वबूत पेश करना चाहें तो कर सकते हैं आ है यौरहया है है और कुछ नहीं किया पने परेखा जो आधि क्तार के संधड में अधार के से रहे हैं मारत करना यारा कि मुझे कुछ डिली आधाव यह जा रहा है यहीं जानते हुए यॉरहाँ में कुछ कहनी को इजाजएत मांग रहा हूं जाजएते नेन यूर आउनर इस अदालत के ऊपर एक और अदालत है जिसका फैसला मेरी रूप की गयराहियों तक पहुँच चुका है वहां सबूत नहीं मांगे जाते और सजा दी जाती है जो सबूत इस अदालत को चाहिए वो मिला होगा लेकिन अपने बाप को बचाने के लिए बेती ने वो सबूत को जला दिया और क्यूंकि उस अपने बाप को खसूर वार पाया वो खुच जल कर मर गई इस से भेहम कर सजा और क्या हो सकती है कि ये ख्याल मेरे दिल की घाओ में मौत की घड़ी तक रिस्ता रहेगा उद्रत ने मेरे दिल को पकड़ कर यू नचोड़ा है कि तबाम उमीदें सब बर्मान सारा गरूर गत्रा गत्रा बनकर खून की तरह बह चुके हैं और अब और अब कुछ नहीं रहा मेरी सिर्फ एक ही खुआश थी कि दुनिया भर की खुश्यों से अपनी बेटी का दामन भर दूँ उसके लिए खुश्यां ही खुश्यां छोड़ जाओं लेकिन ऐसा नहीं हो सका बेड़ा एक ही पाप उसकी जान ले बैठा उसकी खुश्यां थी कि मोहन की शादी चंदर मुखी से हो जाए मैं अपने सब कुछ मोहन के नाम करता हूँ और दुनिया भर के सामने अपने जुर्म को कबूल करते हुए उस अदालत के बाद इस अदालत से भी सजा के लतजा करता हूँ ये इलतजा उबूल सर्माई जाए हर पहलू को मद्दे नदर रखते हुए अदालत मुझरम को उम्र कैद की सजा देती है जीते रहो जीते रहो झालत मुझरम करते हुए